जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu Gk Centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए आज का जो टॉपिक लेकर आया हूँ वो राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित है, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है, जिसमें लगभग 200 प्रश्न मैं लेकर आया हूँ। तो चलिए इस पूरे वीडियो को जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लाइन में रहिएगा। पहला सवाल कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल को शामिल किया गया दिसंबर अठारह सौ छप्पन में। और भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालिक कारण था अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। मंगल पांडे की घटना हुई थी बैरकपुर में। कहाँ हुई थी? बैरकपुर में। मंगल पांडे सिपाही थे चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था बख्त खान को। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण था ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। क्या था? ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। थोड़ा सा इसको हटने दीजिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम प्रारंभ हुई मेरठ से। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। और अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था कमल और रोटी। और अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के झांसी, मेरठ, दिल्लीपुर तथा कानपुर केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने पुनः अधिकृत किया दिल्ली को। किसको किया था? दिल्ली को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली कहाँ थी? तो वाराणसी। और अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता था खान बहादुर। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थित है ग्वालियर में। और रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा ह्यूरोज का। और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में जिसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था वह थी बेगम ऑफ अवध। और एक मह-, वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था बेगम हजरत महल थी। और इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता था मौलवी लियाकत अली। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी अवध से। नाना साहब का ध्यान दीजिएगा, नाना साहब का कमांडर इन चीफ था तात्या टोपे। कौन था? तात्या टोपे। और अजीमुल्ला खां सलाहकार थे नाना साहब के। वर्ष अठारह सौ सत्तावन की संदर्भ में नाना साहब कुंवर सिंह खान बहादुर खान तथा तात्या टोपे में से वह जिसे उसके मित्र ने धोखा दिया था तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया था, मार दिया गया तात्या टोपे थे। अठारह सौ सत्तावन के क्रांतियों में वह जिसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था, तात्या टोपे थे।
कुंवर सिंह अठारह के विद्रोह के प्रमुख नायक थे, वह संबंध थे बिहार से और पटना के अठारह के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे राजपूत कुंवर सिंह। असम में अठारह की क्रांति का नेता था दीवान मनीराम दत्त। अठारह के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह से 20 जनवरी अठारह तक केंद्र था जगदीशपुर। जगदीशपुर का वह व्यक्ति जिसने अठारह के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया कुंवर सिंह था। और जगदीशपुर के राजा थे कुंवर सिंह, इसको याद रखिएगा। उसके बाद क्या है वो भी देखिए। उसके बाद है अजमेर, जयपुर, नीमच तथा नहीं, अठारह ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था आउवा के ठाकुर कुशल सिंह। और अजमेर, जयपुर, नीमच तथा आउवा में से राजस्थान में अठारह की क्रांति का केंद्र नहीं था तो जयपुर। चंद्रशेखर आजाद, राम प्रसाद बिस्मिल, सादत खान तथा माखनलाल चतुर्वेदी में से अठारह में अंग्रेजों से संघर्ष किसने किया था तो सादत खान ने। और मौलवी अहमदुल्ला शाह और मौलवी इमदादुल्ला, मौलाना फजलहक खैराबादी तथा नवाब लियाकत अली में से अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था तो मौलवी अहमदुल्ला शाह। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह के विद्रोह को देखने वाले उर्दू कवि थे मिर्जा गालिब और सुप्रसिद्ध शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास था आगरा। और आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह में भाग नहीं लिया भगत सिंह ने। ये सवाल पूछा जाता है इसलिए इसको इस तरह का दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। अठारह के विद्रोह में बेगम हजरत महल कुंवर सिंह, ठीक है, उधम सिंह तथा मौलवी अहमदुल्ला में से संबंध नहीं था तो उधम सिंह का। अठारह के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता करने वाला राजवंश था ग्वालियर के सिंधिया। और भारत में शिक्षित मध्य वर्ग ने अठारह के विद्रोह से तटस्थता बनाए रखी थी। और खेतिहर मजदूर, साहूकार, कृषक तथा जमींदार वर्गों में अठारह के विद्रोह में भाग नहीं लिया साहूकार तथा जमींदार ने। झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर तथा लखनऊ में से वह क्षेत्र जो अठारह के विद्रोह से प्रभावित नहीं था वह था चित्तौड़। बिहार के दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर में से अठारह के विद्रोह से अप्रभावित भाग था मुंगेर। सही सुमेलित है सूची एक सूची दो से बख्त खां दिल्ली का था, मौलवी अहमदुल्ला अवध से, कुंवर सिंह आरा से, नाना साहब कानपुर से। इसमें भी वही झांसी रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ से बेगम हजरत महल, कानपुर अजीमुल्ला खां, फैजाबाद मौलवी अहमद शाह। क्रांतिकारियों के नाम है, इधर स्थान है नाना साहब, देख सकते हैं नाना साहब कानपुर, नवाब हामिद अली खां दिल्ली, मौलवी अहमदुल्ला लखनऊ, मनीराम दीवान असम।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में ब्रिटिश कमांडिंग अफसर कौन था? तो ये था जॉन बेनेट हर्सी। और अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था लॉर्ड कैनिंग ने। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे विस्काउंट पामर्स्टन। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः असफल रहा। किसके कारण? तो किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण। आप गूगल में जाके सर्च कीजिएगा नितिन गुप्ता पीडीएफ, तो ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा और जाके डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा पीडीएफ है। अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल क्यों असफल हुआ? क्योंकि भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी और प्रायः भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया और ब्रिटिश सिपाही कहीं अच्छे सज्जित तथा संगठित थे। नींद लग रही है थोड़ा सा थक जाते हैं, दिन भर पढ़ाते हैं ट्यूशन वगैरह और वीडियो भी बनाते हैं, थकान तो लगना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए, अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया। जनरल ऑफ निकलसन, ठीक है, और general Neill, major general Havelock तथा सर हेनरी लॉरेंस में से वह ब्रिटिश अधिकारी जिन्होंने लखनऊ में अपना जीवन खोया था, general Neill, major general Havelock तथा सर हेनरी लॉरेंस थे। अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में सफल रहा। कारण दिया है, इधर कथन दिया, कारण क्या दिया कि बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जनसहयोग नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा गए। तो कथन और कारण दोनों सत्य है और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। चलिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने। वह आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, वी डी सावरकर थे। और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था एस एन सेन। और भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों, कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था सैयद अहमद खां। और तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय और न स्वतंत्रता संग्राम था, यह कथन संबद्ध है आर सी मजूमदार से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सही अवधारणा है, इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृतप्राय बना दिया। महारानी महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की थी एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अंठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया और वह आश्वासन जिसे ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था। रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी गई। चलिए, महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अंठावन का उद्देश्य था भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना तथा भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना। चलिए आगे देखते हैं।
पब्लिक सर्विस आयोग, पील आयोग, हंटर आयोग तथा साइमन कमीशन में अठारह के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है तो पील आयोग। अठारह के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया तो गोरखा, सिख एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।